नमस्कार सुराज एक्स्प्रेस पर खेती किसानी और ग्रामीन भारत की ताजा तरीन खबरे लेकर मैं आने का आरेन हाजिर हूँ किसान भुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेड्लाइन्स के साथ मैगनिफिसेंट MP इंवेस्टर समिट में जुटे आदी गोद्रेट संजीव पूरी समें बड़े उद्योगपती सीम कमलाथ ने पेश किया क्रिशी क्षेत्र का खाका उद्योगपतियों से की फूड प्रोसेसिंग में निवेश की अपील बास्मती चावल के निर्यात में आ रही अर्चनों से गिरे दाम इरान और साओधी अरब से निर्यात सौदे घटने का असर किसानों को मिल रहा प्रती क्विंटल साड़े 500 रुपे तक कम कीमत RCEP के विरोध पर मुखर हुए किसान PM मोधी के नाम ग्यापन देकर की मुक्त व्यापार समझोता ना करने की अपील मांग ना माने जाने पर दी बड़े आंदोलन की चेतावने उत्तर प्रदेश के मुजफर नगर में होम गार्ड्स का प्रदर्शन जारी अधितिनाद सरकार से जल्द बहाली करने की मांग सरकार ने दिलाया नौकरी ना जाने का भरोसा भव्य सांस्कृतिक आयोजन के साथ इंदोर में मैंगनिफिसेंट MP इंवेस्टर समिट शुरू हो गया है अपने उद्गाटन भाशन में मुख्यमंत्री कमलात ने कहा कि मध्यप्रदेश में निवेश का ये सबसे अच्छा समय है उन्होंने कहा कि आप मध्यप्रदेश पर भरोसा कर सकते हैं अपनी सरकार की उपलब्धियों का खाका पेश करते समय मुख्यमंत्री कमलात ने कहा कि हमने 10 मा में असंभव को संभव बनाने की कोशिश की है 20 लाख किसानों का कर्ज माफ किया है उन्होंने निवेशकों से food processing चेत्र में निवेश करने की अपील की to provide solar energy at reduced rates. Land diversion from agriculture to non-agricultural use. Self-intimation of permissions. We do not want, we do not want this myriads of approvals. We are simplifying this. Most important of all, we are going ahead with reforms in governance. I am encouraged with our endeavors in the state, the advantages that I spoke about and the tremendous support and guidance of the Honourable Chief Minister, we are now intending to make a large investment in a state-of-the-art food processing facility in Madhya Pradesh and this will entail an investment of 700 crores, land is already with us, some pre-design work is already commenced and very soon this facility will commence operations, at least the commence operations and we hope and we like to promise you that we will make it a showcase food processing facility for the state. And there is of course going to be our range of food products that we will make here, the brands that I listed, but there is one additional facet that will be there in these facilities is going to have a large facility for dehydrating vegetables and we are going to start working with farmers in developing high yielding beans and carrots which we are going to dehydrate and market on a pan-India basis. और अब बात करते हैं RCEP की शुक्रवार को देजभर में किसानों ने प्रस्तावित क्षेत्रिय मुक्त व्यापार समझोते RCEP के खिलाफ प्रदर्शन किया, किसान इससे सस्ता आयात बढ़ने और सही कीमते ना मिल पाने को लेकर काफी चिंतत हैं, इसके विरोध में उत्रे किसानों ने जिला अधिकारियों को प्रधानमंत्री के नाम मांग पत्र सौपा, उन्होंने समझोते को रद करने की मांग की, राश्ट्री किसान मजदूर महासंग ने अपनी मांग ना माने जाने पर शहरों को दूद और सबजी की सप्लाई रोकने की भी चेताव नी दी है, बीते दिनों दिली में पंजाब, करनाटक, आंधरुप्रदेश, ओडिशा और केरल समेथ 15 राज्यों की किसानों ने RCEP को लेकर बैठक की थी, इनका कहना है कि समझोते से खेती और डेरी से जुड़े छोटे किसानों पर सीधा असर पड़ेगा, सस्ते आयात से ग्रामीन अर्थ व्यवस्था पूरी तरह से बिखर जाएगी। सामने रखी है जिला अधिकारियों से और जो मांग पत्र प्रधानमंत्री को सौपने की बात है, उसमें क्या कुछ है? चिलानले परधानमंतरी जी आप किसानों के हीतों की रख्षा कीजिये और ऐसा कुछ भी मत कीजिएगा जिससे किसानों को नुक्सान हो, या जिससे किसानों के हितों को नुक्सान पहुंचे. हमारा इसमें चिंता यह है कि यह RCEP मुख वियापार समझाता है इस मुख वियापार समझाते के तहट 15 देशों से क्रिशी के उत्पाद, दूद के उत्पाद और स्मॉल स्केर इंडस्ट्रीज के उत्पादों का आयाद किया जाएगा और 80% प्रोड़क्स पे आयाद 0% कर दिया जाएगा अब देखने की बात यह है कि जब इस समय चाइना के समानों के फ्रीट अग्री में इंपोर्ड डूटी लगती है उस समय में भी चाइना के साथ हमारा जो ट्रेट जाएगरिमेंट को पूरे तरीके से एक तरीके से वारे मार्केट को फ्लड कर देगा तो और दूसरी इसमें बात ज्यान देने योग यह है कि बहुत सारे जो दरबारी बुद्धी जीवी है वो यह कहते हैं कि हमारे किसानों को भी मौका मिलेगा बाराफ समान बेजने के लिए लेकिन सवाल यहां पर यह उखता है कि हम अपने किसानों बितुलना विदेश की किसानों से नहीं कर सकते हैं जी अभी मन्यू यह बताएं कि हमने पीछे भी पास्ट में भी जैसे कहते हैं कि हिस्ट्री से हम हमेशा कुछ सीखते हैं हमने पास्ट में भी देखे हैं ऐसे तमाम फ्री ट्रेड अग्रिमेंट्स हुए हैं और उनका बुरा असर पड़ा है देश की अर्थ व्यवस्था पर ऐसा एक्सपर्ट का कहना है तो जब हम अलरड़ी ये देख रहे हैं तो क्या उससे हम कुछ सीख नहीं रहे हैं कि हमारी जो नेगोसियेशन होनी चाहिए नेगोसियेटिंग पावर उतनी स्ट्रॉंग होनी चाहिए कि एट पार हम उस डील को उस समझोते को करे अगर करे भी जी देखिए इसमें क्या होता है अब तक हमने 14 फ्री ट्रीड एग्रिमेंट साइन किये हैं सबसे पहले भारत और श्रीलंका के बीच अप्ति ये हुआ था फिर चिली के साथ हुआ जापान के साथ हुआ साउथ कोरिया के साथ हुआ अलग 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 देशों के साथ हमारे 14 फ्री ट्रीड एग्रिमेंट हुए अगर हम अभी तक सभी फ्री ट्रीड एग्रिमेंट का अगर जो रिजल्ट आया कर उसको उठा के देखे तो हर free trade agreement से हमें नुकसान हुआ है और जैसे अगर मैं जापान के साथ free trade agreement की बात करूँ तो जापान ने अपने उत्पात को हमारे देश में भेज दिये लेकिन जब हमने आम अपना एक्सपोर्ट किया जापान को तो जापान ने एक जापान के बाद कहा कि यह शकल से तो देखने में आम लगता है लेकिन यह आम है नहीं और तो हमारा एक्सपोर्ट होता था उस एक्सपोर्ट पर पूरे तरीके तरोक लगा दी तो अभी मन्यू मैं उसी negotiating power की बात करे हूँ कि जिस तरह से दूसरे देश हमारे देश के सामान पर quality खराब है या जो भी कहकर उसको एक दर किनार करते हैं क्या इस तरह का हम दूसरे देशों का जब सामान आता है तो क्या हम उस तरह की बात अपनी पुर्जोर तरीके से सामने नहीं रख पाते क्या नेगोसेशन में कहीं न कहीं डिलाई बढ़ती जा रही है देखिए अभी ground fact यह है कि अभी कुछ चिन पहले सरकार ने वो कमेटी बनाई है जो एक ऐसा mechanism बनाएगी जो इस बात की जाच कर सके कि जो विदेशों से जो हमारे देश में तमान आ रहे हैं इनकी quality क्या है quality चेक करने के लिए अभी कमेटी बढ़ाई गई है अभी कोई mechanism नहीं है बढ़ते अगली खबर के और अनाज मंडियों में सीजन का नया बासमती धान आना शुरू हो गया है लेकिन किसानों को इसकी सही कीमत नहीं मिल रही है इस हफते बासमती चावल की कीमतों में साड़े 500 रुपे प्रती क्विंटल की गिरावट आई है इरान और साओधी अरब से बासमती चावल की मांग घटने को बड़ी वजहा माना जा रहा है इसके अलावा अफरीकी देशों में भी इसकी मांग में भारी गिरावट आई है बीते सीजन के मुकाबले साल बासमती चावल का निर्यात दो लाख टन घटकर 16.6 पांच लाख टन ही रहा इसके अलावा पिछले चार महीनों में भी बासमती चावल के निर्यात में भारी गिरावट देखी गई है कारोबारियों के मुताबिक इरान पर अमेरिका की आर्थिक पाबंदी के चलते मुश्किलें पेशा रही है वहां भारतिय चावल निर्यातकों के करीब 1500 करोर रुपए फसे हुए है जबकि 500-600 करोर रुपए का चावल भारतिय बंदर गाहों पर पड़ा है पुराना भुकता ना होने से व्यापारी नए सौदे भी नहीं कर पा रहे हैं इसलिए नई फसल की कीमत सुस्त बनी हुई है करनाटक गन्य की खेती के मामले में देश में तीसरे पाईदान पर है यहाँ बीते दिनों आई बाढ का गन्य के उत्पादन पर असर पढ़ने का अनुमान है ये जानकारी राजय के गन्ना मंतरी सी टी रवी ने दी। उन्होंने कहा कि कई हफतों तक बाढ के चलते एक दशमलव पांच दो लाख हेक्टेर गन्य की फसल पर असर पड़ा है यहां गन्य की खेती का कुल रगबा पांच लाख हेक्टेर है गन्य की कम पैदावार से यहां इस साल चीनी मिलों के पिराई सत्र का समय घट सकता है करनाटक में बीते साल 410 दशमलव 6-5 लाख टन गन्य की पिराई हुई थी और इससे 44 दशमलव 3-1 लाख टन चीनी का उत्पाद हुआ था करनाटक के गन्य मंत्री ने 11,948 करोड रुपे में से किसानों को केवल 84 करोड रुपे चीनी मिलों पर बकाया होने की बात कही गन्य के बकाया भुकतान के मामले में यूपी की बात करें तो यहां हालत सबसे ज्यादा खराब है यहां किसानों का 46 करोड रुपे बकाया है इससे गन्य की खेती बीते साल 27.94 लाख हेक्टियर के मुकाबले इस साल 26.8 शून्य लाख हेक्टियर रह गई है जैसे कि आपको बताया कि गन्य के बकाया भुकतान के मामले में सबसे ज्यादा गन्य उगाने वाले यूपी की हालत सबसे ज्यादा खराब है यहां किसानों का 46.00 करोर रुपे बकाया है बकाया भुकतान के लिए दी गई समय सीमा भी बीत चुकी है लेकिन रभी की बुआई और त्याहरों की तैयारी में लगे किसानों को अपना बकाया भुकतान अभी तक नहीं मिल पाया है इसका सीधा असर प्रदेश में गन्य की खेती पर पड़ा है यहां बीते साल 27.00 लव 9.4 लाख हेक्टियर के मुकाबले इस साल गन्य का रगबा 26.80 लाख हेक्टियर रह गया है उत्तर प्रदेश में छुट्टा जानवरों की समस्या किसी से छिपी नहीं है इसको लेकर 26 गड के मुख्य मंतरी भूपेश बगहिल ने आदितेनाथ सरकार पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि किसानों को अपनी फसले आवारा जानवरों से बचाने के लिए रात रात भर चौकिदारी करनी पड़ रही है विबारा बंकी के जैदपूर में विधान सभा उप्चुनाव के लिए प्रचार करने आये थे यहाँ पर चौनावी सभा को समोधित करते हुए भूपेश बगेल ने यूपी में किसानों को फसलों की सही कीमत ना मिलने का भी सवाल उठाया किसान बुलिटिन में वक्त एक चोटे से ब्रेक का ब्रेक के उस पार खेती किसानी से जूड़ी कुछ और एहम खबरें आप देखते रहे है किसान बुलिट मैगनिफिसेंट मध्य प्रदेश का आगाज इन दौर में उद्योग पतियों का समागम तलाशी जाएंगी पूंजी निवेश की संभावनाएं महसूस की जाएगी भरोसे की ताकत होगी विश्वास के नए दौर की शुरुवात बेमिसाल मध्य प्रदेश में खुलेंगे संभावनाओ के नए दौर मैगनिफिसेंट मध्य प्रदेश इन्वेस्टर समिट दो हजार उन्नीस प्रदेश की किसान क्या सोचते हैं इस पर किसानों से बाचीत की हमारे संभादाता शशांक पाठक में खेत कलियान किसानों की तरफ धानने जाकर राष्टवात को मुद्धा बनाया जा रहा है इस सरकार को क्या करना है? कुछ नहीं करना है इसने तो पर जमीदार और किसानों को बरबाद करना है खटर सरकार नहीं है तो भाई बुरा बोलू तो बुरी बात है लेकिन सिद्धी से दी बात है किसान विरोधी है हर्याना में चुनाव हैं नेताओं की रैलियां हो रही हैं भाषन हो रहे हैं और वादे भी किये जा रहे हैं लेकिन हम यह जानने आये हैं कि क्या इन रैलियों में इन चुनावों के भाषनों में किसानों की खेत खलियानों की या गाउं की बाते हैं क्या उनसे जो वादे पाच साल पहले किये गए थे वो खट्टर सरकार ने नभाए हैं किसान और खेत खलियान की बाते ना करके हमारे मालन ये खट्टर साब और हमारे प्रदान मंत्री जी पुलवामा 313-370 पाकिस्तान पे ज्यादा कुछ बोल रहे हैं ताकि लोग खेत कलियान किसानों की तरफ धानना जाकर राष्टवाद को मुद्धा बनाया जा रहा है ताकि लोग राष्टवाद से प्रेडित होके इन्हें वोट डालें और ये अपनी मनवरजी चलाते रहें इनको ये गमन्ड हो गया है कभी बिना काबिल आदमी को जब इतनी वोट मिल सकती है तो उसी दी बात है कि आम जो चाहेंगे वोट उसको मिलें इस आरासस की पार्टिम किसान है नहीं तो देख लिए आप इस सरकार ये तो कुछ करे नहीं इस सरकार को क्या करना है तो ऑइस नहीं करना है तो रफस जमीदार और ऐसों को षिसानों को बरवाद करना है तो देख लिए इस ये तो खातब में कुछ साथ दों कोषब और सब्सकार किशान करे गए किके किशान समभनी ते आप बाता रहे किसान तो किसे टाइम बेचे निस ने बेच आव अपना ने बेच के न पारे आवे यद शर्दर दिये सखाम खाएंगे टेंशन बड़ी दस कोंटर लियांग आठ कोंटर लियांग कंडिशन लगा दी किसान ना ना तो ये खट्ट आले चै मोदी डाले जूत्ती बराबर भी ना समझी बोट मांगर ताजयांशी कोई समस्या नीशू पाणी किसे बिना दाना ना हूँ किता मैं पाणी पीओन नहीं मिले आपनी तरफ से पूर जोर कोशिजे कर रहे हैं कि किसी भी तरफ भी जेप दोड़े को आरा वो खट्ट सरकार नहीं यह तो भाई बुरा बोलूं तो बुरी बात है लेकिन सिदी सी दीबात है किसान विरोधी है खट्ट सरकार ने चट्टा में आने से पहले पांच साल पहले जितने वादे किये थे उनमें से कौन-कौन से वादे पूरे हुए देख ने तो दंखड साब देखाई दे रहे हैं नहीं खटर सरकार कुछ कर रही है वैसी दीवात है किसान तो आखर आ रहे अधर आर्या मरण हो रहासर मारा तो 8-9 किसान मर भी लिया अगर अगर आप 10 में से कुछ नंबर धेना चाहो तो कितने रही हम तो मैनस में देंगे कि लिए जो खटर सरकार ने काम किया उसके लिए आप कितने नंबर देंगे ? जीरो बटा-जीरो आप कितने देंगे ? दो नंबर आप तो दानजीनियों में बहुत धी बात है वे वर्थमान सरकार के करतृतों से इसकी कारवज़ूराइस है हर्याना की राजनीती भी अब नई सत्ता के लिए तैयारी कर रही है और जनता के बीच तमाम निता हैं तमाम पार्टिया हैं अब देखना यह होगा कि जो किसान इस खेत में नई फसल होगाते हैं क्या वो अपने मनवाफिक राजनीती को बदल पाएंगे अपने मुद्दों पर नई सत्ता को गड़ पाएंगे हर्याना के चर्की दादरी से कैमरा परसन रमेश के साथ शेशांग पाठक सुराज एक्स्प्रेस चारखंड में बोकारों के चंदरपुरा पावर प्लांट की लापरवाही ने दामोदर नदी को प्रदूशित कर दिया है यहां तेल की अनलोडिंग के दौरान हुए लीकेट से सैंक्डों लीटर तेल नाले के जरिये नदी में मिल गया इससे बोकारों से लेकर जरिया तक दामोदर नदी प्रदूशित हो गई इससे नदी के पानी पर निर्भर हजारों लोगों के सामने अब पीनी के पानी का संकट खड़ा हो गया है पशु पक्षियों और मवेशियों तक को पीने के पानी की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है पावू प्लांट की इस लापरवाही के खिलाफ स्थानिय लोगों में काफी नाराजगी है वे दोशी अधिकारियों के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की मांग कर रहे हैं इस मामले में दामोदर वैली कॉर्पूरेशन के अधिकारे कुछ भी बोलने से इंकार कर रहे हैं। मही प्रदूशन यंतरन बोर्ड ने मामले की जाच कर दोशियों के खिलाब सक्त कारवाई करने की बात कही है। मेनेजमेंट जाया भेजेंग हैं उसके बाद जेशा डायरेक्शन है उसके अमस्वास से हम लोग करें। यूपी में होमगाद्स की नौकरी अधर में लटकी हुई है। सरकार के सफाई भी होमगाद्स में भरोसा नहीं जगा पा रही है। वो मुजफर नगर में अपनी नौकरी बचाने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। आखों में आसु। और ये बेबसी। भीक मांगने से लेकर काली पट्टी बांध कर ये होमगाद्स चार दिन से लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के मुजफर नगर में होमगाद्स का ये वो तपका है जो ग्रामेर राके से आता है। कोई 20 साल से तो कोई 30 साल से होमगाड की नौकरी कर रहा है। लेकिन आधितनाथ सरकार के एक फैसले ने इन्हें ऐसे चोराहे पर खड़ा कर दिया है। जहां से आगे का रास्ता इन्हें नहीं दित रहा। दरसल होमगार्स को पहले 500 रुपए का रोजाना भत्ता मिलता था। जिससे सुप्रिम कोड ने 672 रुपए करने का आधेश दिया। लेकिन यूपी सरकार ने बजट का हवाला दिया और 25,000 होमगार्स की नौकरी पर तलवार लटक गई। हालाकि मामले को बढ़ता देख बाद में सरकार ने रोजगार के दिन कम करने की बात कही। मैं इन लोगों से सबसे तो यही अपील करना चाहूँगा और कहना भी चाहूँगा कि आप लोग कोई धरना प्रदर्शन मत करिएगा। यह सुप्रिम कोड का निर्ने आया है और वो लोगी सुप्रिम कोड गए थे यह बढ़ा हुआ जो मांदे है। मंतरी जी का आश्वासन अपनी जगा है लेकिन होम गार्ड जल्द से जल्द बहाली की मांग कर रहे हैं। क्योंकि इस मामले से रोशनी के तिवहार में इन होम गार्ड को अब आगे अंधेरा ही अंधेरा दिख रहा है। उत्तर प्रदेश के मुजफर नगर से आशीश कुमार के साथ वीरे रिपोर्ट सुराज एक्सप्रेस। दिली एंसियार में हवा की क्वालिटी लगातार खराब होती जा रही है। उधर पंजाब में सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद किसान पराली जला रहे हैं। वो इसे अपनी मजबूरी बता रहे हैं। किसानों के मुताबिक पराली को जलाने की जगहा दूसरे तरीकों से पराली को निप्टाने पर ज्यादा खड़ जाता है। जिसे छोटे किसान नहीं सह सकते हैं। किसानों ने इसके लिए सरकार से प्रती एकड़ 6,000 रुपे की आर्थिक मदद की माग की है। किकसान के इनुदा सानों मला लाँन lemons दी लोडी निँ। तुसी आप मला साधी पराली जड़ी हैं दी बलन को साम समा लवास ते लेजो प्राली साधी को लेजो। जे नई तो इकार निसानु सामसमाल वास ते बाउनस रूप देवों पैसे जाएं दी सामसमाल वास ते उस तरह दीजार बिया मलायक एकड़ भीषे ते सरकार कोश भी निकार दी जमू कश्मीर का विशेश दर्जा खत्म किया जाने के बाद से घाटी के हालात सामानिय नहीं हो पाए है शोपिया में सेब व्यापारी और ट्रक ड्राइवर की हत्या के बाद से कारोबारियों में खौफ का माहौल है इससे सेब कारोबार बुरी तरह से प्रभावित हुआ है सेब व्यापारी घाटी छोड़ने लगे हैं इससे से बागवानों को इस साल भारी खाटा लगने का खत्रा खड़ा हो गया है। हम यहां कार्ट होने लग रहे हैं किया पता कोन कर रहा है कोन भी कर रहा है। हम यहां कोन कर रहा है। हम यहां कर रहा है।